नमस्कार, जै आर्सेम, बहुत-बहुत स्वाधत है आप सबी लोगों का आज के इस वीडियों में आप सबको पता है कि आर्सेम बिजनेस भारत का सबसे भैतरीन मल्टी लिवर मार्केटिंग का एक बिजनेस है जो एक आम आदमी को खास बनाता है एक गरीब आदमी को अमीर बनाता है और लोगों के आखों में पल रहे सपनों को पूरा करने का एक आउसर देता है जिसमें लोग ताम करके बहुत सारे लोग अपने एक सफल जीवन को आज के समय में जीर है लेकिन उसके बाद भी इतना सब कुछ अच्छा होने के बाद भी ऐसा क्या है कि रॉल्टी एचीवर या टिक्निकल एचीवर इस बिजनस से आउट हो जाते हैं जैजू कहें कि वो बिजनस को करते भी हैं तो बहुत थीरे तरीके से करना शुरूब होते हैं वो किवल इस बिजनस में बने रहते हैं इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं लेकिन एक कारण जो मुझे मैं बहुत अपने आसपास और लोगों को देख रहा हूँ उससे मैं आप बता रहा है और आप भी 30,000 रुपए की आंधनी शुरू होती है आपकी तो आपको या किसी को भी जो भी रॉल्टी एचीवर है या टेक्निकल है 50,000 रुपए की आंधनी हो रही है तो उसको ये लगता है कि अब तो हम stable कर चुके हैं अपने जिंदगी अब ये आंधनी तो हमारी life काई माने वाली है तो उस शक्कर में वो क्या कर देता है वो विक्ती जो भी इस तरीके का बिसनस करते हैं वो अपने जिंदगी में money management न करते हुए वो credit card पे depend हो जाते है उनकी जो आंधनी आती है वो EMI में चली जाती है यानि यू कहें कि वो अपने जिवन को उधार में जीना शुरू कर देती है और जब इस तरीके का जिवन होता है और 4-6 महिने 5 महिने जब business disturb होता है तो होता क्या है कि सही समय पे EMI जमाने ही होती है खर्चे बढ़ जाते है आमदनी या तो सिमित हो जाती है या तो घर जाती है तो आदमी टेंसन में आता है डिप्रेशन में आता है और जब इस तरीके की चीजे बंती है और चलती वो सुधरती नहीं है क्योंकि उन्होंने गलती तो कर दी है तो क्या होता है कि फिर फैमली में डिस्प्यूट होता है बहुत सारे नकरात्मक विचार उनके दिमाग में आते है दीरे-दीरे करकर करकर करते करते और बहुत सारी चीजों को सबस्ते हुए समाजिक जो ताना पाना है उन सब चीजों को देखते हुए उस business को छोड़के, वो या तो job में चले जाते हैं, किसी या तो किसी traditional business में चले जाते हैं आपने गलती कहां कि, जब आपके account में 25-30,000 रुपए आ रहे थे तो आपको सबसे पहले saving अपनी पढ़ानी चाहिए थी या आपको कहीं और जगा invest करना चाहिए था अपने खर्चे को limit करिए, आपने जब business शुरू किया तो बिना किसी एक रुपए आंदनी की आर्से शुरू किया, आप 30,000 तक पहुँच गए उसी बाइक से business करके पहुँचे ना, तो आप 30,000 के आंदनी तक पहुँचे तो उसी बाइक से आप तब तक बिजनस करिए जब तक की एक लाग रुपए की आंदनी आपकी ना आ आ जाए आप मुकेस कुठारी जी को सुने होंगे, बहुत बड़े बड़े लीडर्स हैं आर्से में जो करोड़पती हो चुके हैं आज के समय में उन लोगों ने क्या किया, जब उनके अकाउंट में रुपए आने शुरू हुए, तो उन लोगों ने निवेश करना शुरू किया, अलग-अलग जगा पे इन्वेस्ट करना शुरू किया, मुझे याद है बनारस में आज के करीब चार साल पहले मुने मुकेस कुठारी जी वो जब RCM से कमाना शुरू किये, तो उस रुपए को अलग-अलग जगा पे निवेश किया और वहां से आंदनी शुरू हो गई, तो वो कभी टेंसिन में नहीं रहते हैं, बोले आप तुम्हें 15 दिन आरसियम करता हूं, 15 दिन बागी जो बिजनेस है उसको मैं समाजता हू सब लोग जानते हैं कि उनका रेलिश्टेट का बहुत बला बिजनेस हो गया है, और नहीं बहुत सारे बिजनेस है, हाल लीडर अलग-अलग सेग्मेंट में बिजनेस कर रहा है, तो आपको जब RCM रूपए दे रहा है, तो आप उसको निवेश करी और खर्चे को कम करी, आ चाहता हूं कि आपके घर में गारी आया, आपके घर में फ्लैट आया, आपके बच्चों का अच्छा एडुकेशन लेकिन समझदारी से, आज के समय में अगर आप डेफ्ट फ्री जीवन जी रहें, तो यकीन मानें आपका जीवन सबसे बढ़ियां, शांदार है, आप स्रा आपकी बहुत बड़ी टीम का सेलिब्रेशन वोगा आप दिखेंगे ही नहीं, आपका मुबाइल बंद हो जाएगा, आप लोगों से अपना आई कॉल्टेक नहीं मिला पाएंगे, आप सीन में कहीं दिखेंगे ही नहीं, तो वो सब चीजे नहों, उससे बढ़ियां आईए है कि आप फिल स्टेबल बिजनस करिए, आप एक-एक स्टेप उठाइए, आराम से चाहिए, आज तक मैंने क्रेटिट कार्ड अपने जिंदेगी में कभी, अभी 31 साल की उमर होगे, मैंने लिया ही नहीं, मैंने पास सब कुछ है, मैं जब जून सन 2016 को बिजनस स्टार्ट कि तो मैरे टीम के लोग जानते हैं, मैं तो एंज्वाय गर्मा वार्टेम के साथ, तो रेक्वेस्ट यही है, कि आपके पास जो भी रूपय आ रहा है, उसको सही तरीके से निवेश करिए, या यू कहें, उसको सेविंग में डालिए, लेकिन कभी भी कर्ज में जीवन को मत ज ले जाएंगे, इसलिए आप, कु मैंने आपके सामने के मैंने बात रखिये, बाकी मर्जी आपकी, आपकी इस तरीके से जीवन जीना चाहते हैं, वो आपकी मर्जी है, लेकिन जो लोग इस बिसनेस से इस तरीके से आउट हूँ है, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है, य बज जो आपकी है.